जब मार्केट में हम कॉन्डम्स लेने जाएं तो एक तो डर इतना है, और डर के बावजूद जब वो पूछे कौन सा, तो हमारे हाथ पैर फूलने लगते हैं, क्योंकि हमें समझ ही नहीं आता कि कौन सा वाला लेना है। अब इसमें इतनी वैरायटी मार्केट में आ गई है, इतने फ्लेवर्स मार्केट में आ गए हैं, इतने ब्रांड्स मार्केट में आ गए हैं कि आप कंफ्यूज हो जाते हो। इसलिए मुझे लगता है बेस्ट तरीका ये होता है कि आपको मॉल में ओपनली मिले और आप उसमें से ले पाओ। बट कौन सा कौन सा आपके पार्टनर को ज़्यादा पसंद है, कौन सा आपके लिए बेटर है, कौन सी एज में, कौन से टाइम में, मैं पूरा डिटेल में बात करूंगी। तो आज मैं आपको देने वाली हूं द इंडियाज बिगेस्ट हिंदी भाषा में द कॉन्डम गाइड. तो अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दो। मैं हूं Dr. Neha Mehta, आपकी अपनी हेल्थ काउंसलर, जो आपको आपको ईजी हिंदी भाषा में देती हूँ आसानी से सेक्स हेल्थ सॉल्यूशन। तो आज मैं आपकी बनने वाली हूँ एक अच्छी गाइड। तो चलिए हम बात कर रहे थे किस तरह का कॉन्डम और इतने तरीके के कॉन्डम्स कौन-कौन से हैं, बात करते हैं। सबसे पहले नंबर पे कॉन्डम बात करूंगी जिसे हम लेटेक्स कॉन्डम कहते हैं। ये ऐसा कॉन्डम है जो बहुत मोटा है, जब आप इसे ओपन करेंगे तो आपको एग्जैक्टली लगेगा कोई रबड़ का लेयर है, तो बहुत मोटा होता है, लेकिन ये सबसे ज़्यादा सेफ होता है। लेटेक्स कॉन्डम को 99.9% में फेलियर रेट कम है और ये डेफिनेटली आपको बचा होने से भी बचा रहा है, एसटीआई से भी बचा रहा है। तो जब आपको लगे कि भाई मेरे को इस बंदी का हंड्रेड परसेंट नहीं पता है और मैं पेड कर रहा हूँ या कहीं और कर रहा हूँ, तो भाई वैरायटी ना देखो, लेटेक्स यूज़ करो, क्योंकि आप सेफ्टी को लेके कहीं ना कहीं ज़्यादा आपके दिमाग में वो कंसर्न है। दूसरा नंबर जो बहुत कॉमन मिलते हैं वो है स्ट्रॉबेरी, लीची, काला खट्टा, whatever whatever flavour, that is called flavoured condoms. Flavoured condoms आप तभी यूज़ करो जब आपका ओरल करने का या करवाने का मन हो। Flavoured condoms are not for vaginal और एनल सेक्स। तो इसलिए अगर आप फ्लेवर ढूंढ रहे हो तो भाई आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हो अगर आप उसे नीचे भी यूज़ कर रहे हो तो आपके फीमेल पार्टनर को और आपको दाने, इन्फेक्शन, इचिंग सब कुछ हो सकता है। इसलिए प्लीज़ डोंट यूज़ इट अगर आपको यूज़ कर भी रहे हो, क्योंकि जब आप फ्लेवर्ड कॉन्डम को खोलोगे आपको एक अजीब सा स्मेल आएगा, फ्लेवर आएगा। इसलिए जो लोग जूस, रूह अफ़ज़ा, चॉकलेट यूज़ कर रहे हैं, फ्लेवर्ड कॉन्डम यूज़ करो, ज़्यादा बेटर है, लेकिन उसे सेक्स के लिए इस्तेमाल नहीं करो। तीसरे नंबर पे आपको कॉन्डम्स बहुत आसानी से मिल जाते हैं जो कि हैं रिब्ड, डॉटेड। डॉटेड कॉन्डम्स की इतनी ऐड चला दी है, इतना उसकी वीडियोस बना दी हैं कि लगता है कि भाई यही चाहिए हम सबको। डॉटेड कॉन्डम्स बहुत पतले होते हैं, प्लस उनके अंदर कहीं ना कहीं डॉट्स होती हैं जो कि आपके सेक्स को थोड़ा सा बेटर बनाता है। ये उन फीमेल्स को बहुत ज़्यादा एक्साइटिंग लगता है जो कि बहुत बार, जैसे एक कपल दो तीन बार पहले कर चुका है, फिर कर रहा है, रेगुलर कर रहा है, तो इस तरह के कॉन्डम्स एक्साइटमेंट को बढ़ाते हैं। फेलियर रेट्स उनके डेफिनेटली लेटेक्स से थोड़े ज़्यादा हैं, लेकिन डॉटेड कॉन्डम्स एक्चुअली Dots के साथ होते हैं और वो सिर्फ प्लेजर को इंक्रीज करने के लिए बनाए गए हैं। Usage and everything is same और वो आप वजाइनल या एनल सेक्स के लिए डेफिनेटली डेफिनेटली इस्तेमाल कर सकते हो। तीसरे नंबर पे आपको कॉन्डम्स मिलेंगे जो कि रिब्ड हैं। रिब्ड क्या होता है? अलग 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 अलग, जैसे हम बोलते हैं पेंसिल से हम मार्क्स बनाते हैं ऐसे राउंड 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 राउंड, तो ऐसे बस एक अलग अलग रिब्स है। अगर मैं आपको इसे दिखाऊं तो it is more like this, बस जिगजैग जिगजैग निशान है, तो हम इसे रिब्ड कहते हैं। ये भी थोड़ा सा प्लेजर देते हैं, बढ़ाते हैं, तो वो लोग जो रेगुलर सेक्स कर रहे हैं थोड़ा सा और बेटर करना चाहते हैं तो वो रिब्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये दोनों एक स्टैंडर्ड शॉप्स पे या मार्केट में मिल जाएंगे, बट ये ओरल सेक्स के लिए नहीं बने हैं। तो अगर आप रिब्ड और डॉटेड ओरल के लिए यूज़ कर रहे हो, आपके टंग के आसपास इन्फेक्शन या छिलने के चांसेस हो सकते हैं, तो उसके लिए सिर्फ और सिर्फ फ्लेवर्ड यूज़ करो। समझ में आ रहा है? कंफ्यूज तो नहीं हो रहे हो? फिर मैं बात करूंगी डिले कॉन्डम्स की। ऐसे कॉन्डम्स भी आ गए हैं जो आपका टाइम बढ़ाने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। इसमें कोई फ्लेवर नहीं है, इसमें कोई टेक्सचर नहीं है, ये सिर्फ इसमें बेंजोकेन या लिग्नोकेन होता है जो कि एक एनेस्थीसिया है, मतलब आपको सुन करने का एरिया है। जब आप बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होते हैं तो आपके मसल्स एक्साइटमेंट के कारण जल्दी रिलीज कर देते हैं और इरेक्शन चला जाता है। तो ऐसे में जब आप डिले कॉन्डम यूज़ करते हैं तो वो सेंसिटिविटी, मतलब जो झुंझुनाहटपन है या जो फीलिंग है उसको सुन करती है और आपका टाइम बढ़ जाता है। तो इसलिए वो लोग जो उम्र के साथ और जिनको टाइमिंग की समस्या है या इरेक्शन की समस्या है या जल्दी हो जाता है, वो किसी भी ऊटपटांग के फ्लेवर की बजाय टाइम इंक्रीज वाले डीले कॉन्डम का इस्तेमाल करें। फिर मैं बात करूंगी ऐसे कॉन्डम्स जो कि मार्केट में मिल रहे हैं, जिसे हम कहते हैं nano smooth, thin, ultra thin, nano thin, मतलब इतने पतले जो मार्केट में ऐड किए जा रहे हैं कि आपको पता ही नहीं चलेगा। It feels like your own skin. बहुत सारे ब्रांड्स हैं जो इसमें बोलते हैं कि आपको स्किन ही लगेगा। तो ऐसे condoms okay, it is good अगर आप फर्स्ट टाइम कर रहे हैं या फिर आप बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट के लिए यूज़ कर रहे हैं, it is okay, but but इनका फेलियर रेट लेटेक्स वाले से काफ़ी ज़्यादा है। इसके अलावा आजकल कई लोग हैं, क्योंकि जब कॉन्डम्स का यूसेज बढ़ा तो हमें समझ में आया कि लोगों को लेटेक्स से एलर्जी होने लग रही है। अगर आपकी फीमेल पार्टनर को एलर्जी हो जाती है हर बार आपके कॉन्डम यूज़ करने के बाद, तो प्लीज़ लेटेक्स का स्टैंडर्ड कॉन्डम यूज़ नहीं करना है। कॉन्डम बाय करने से पहले आपको उन्हें बोलना है कि मुझे पॉलीयूरिथीन का कॉन्डम दीजिए, जो कि एक अलग टेक्सचर है, एक अलग रबड़ का एक टाइप है, जिससे आपके पार्टनर को लेटेक्स एलर्जी नहीं होगी। तो ये है एक ओवरऑल ज्ञान टाइप्स ऑफ कॉन्डम्स पे। अब आपको कौन सा पसंद है, कौन सा आपको अच्छा लगता है और किस एज में आप कौन सा यूज़ करना चाहते हैं, मैंने पूरा डिटेल में बताया है। तीन चीज़ों का ध्यान रखें, कॉन्डम बाय करने से पहले डरना नहीं है, do it क्योंकि आपकी सेफ्टी के लिए है।
घबराहट में गलत कॉन्डम का इस्तेमाल नहीं करना है और कभी भी कॉन्डम के साथ तेल, वैसलीन, इन सब चीज़ों का इस्तेमाल नहीं करना है। कॉन्डम फटता है और भाई ज़्यादा प्रिकॉशन के लिए डबल डबल कॉन्डम नहीं पहनना है। डबल कॉन्डम पहनने से एक के ऊपर एक चढ़ाने से क्या होता है, कॉन्डम फट जाता है और जो उसका मेन पर्पस है कॉन्डम का वो खराब हो जाता है। इसके अलावा सही से इसे डिस्पोज करें। मैंने ऑलरेडी इस वीडियो में बहुत रिक्वेस्ट किया है, इधर उधर मत फेंका करें, बच्चे होते हैं, कोई देख रहा है, आपका खुद का बॉडी वेस्ट है, प्लीज़ डोंट डू इट. जो साफ सफाई करते हैं उनके लिए नुकसान है और प्लीज़ कॉन्डम को फ्लश भी नहीं करना है। आशा करती हूँ मेरी वीडियो आपके बहुत से डाउट्स को क्लियर कर पाई है। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब करेंगे और ऐसी बहुत सारी वीडियोस के लिए बने रहेंगे। अगर आप चाहते हैं कि मैं आपको ए टू जेड ऐसी और गाइड्स दूं तो फिर करना क्या पड़ेगा भाई, मुझे थोड़ा मोटिवेशन चाहिए ना, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, थोड़ा पैसा चाहिए, उसके लिए आपको सब्सक्राइब करना पड़ेगा, लाइक करना पड़ेगा, शेयर करना पड़ेगा। तो चलिए शुरू हो जाओ। और आप चाहें तो मुझसे पर्सनलाइज कंसल्टेशन ले सकते हैं W W W dot doctor Neha Mehta dot com और आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम या फेसबुक पे भी कनेक्ट कर सकते हैं डॉक्टर नेहा ऑफिशियल। ये वीडियो कैसा लगा है या फिर कोई ऐसा कॉन्डम मैंने छोड़ दिया है, नहीं डिस्कस किया है, कमेंट सेक्शन में लिखो। हो सकता है मुझे इसके बारे में ना पता हो।